आपके पास iQOO का 11 है या फिर 12 है या फिर कोई और फ़ोन है तो उसके अंदर fingerprint कैसे सेट कर सकते हैं, यानी कि fingerprint lock आप अपने फ़ोन में कैसे लगा सकते हैं। तो उसको लगाने के लिए सिंपली आप जाएंगे सेटिंग पे, नीचे की साइड जाना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा सिक्योरिटी का ऑप्शन, इस पर आपको टैप कर लेना होता है। जैसे ही टैप करेंगे तो कुछ इस तरह से आएगा। तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको जाना है। अब जो भी आपका स्क्रीन लॉक होगा सबसे पहले उसको आपको डाल देना होता है। डालने के बाद यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप जैसे ही टैप करेंगे तो यहाँ पर आपका कुछ ये आएगा, तो इसको आपको चेक मार करके एग्री कर लेना होता है। एग्री करने के बाद यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आएगा, तो इस पर आपको बार बार उंगली से टच करना है जब तक ये आपका पूरा कंप्लीट नहीं हो जाता। अगर मान के चलो अगर गलती से आपका एक फिंगर से आपका fingerprint नहीं ले रहा तो उस कंडीशन में आपको करना क्या है, दूसरे फिंगर से ऐसे टच करते रहना है, ठीक है। जैसे इसका कंप्लीट होगा, मान के चलो अगर आपको अंगूठे का लगाना है तो अंगूठा भी बीच में कर देंगे, तो यहाँ से आपका तीनों फिंगरों से आपका लॉक खुलने लगता है। जैसे कि यहाँ पे सेट हो गया, आप डन कर देंगे तो यहाँ से आपका डन हो जाता है। तो डन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से सेटिंग दिया जाता है। ये आपका ऐप लॉक और ऐप हाइड के लिए होता है। जब इसको आप इनेबल कर देंगे तो यहाँ पर आपका ऑप्शन आ जाता है। तो अगर आपने ऐप लॉक लगा रखा होगा तो जैसे ही इनेबल करेंगे तो यहाँ से आपका इनेबल हो जाएगा। जैसे कि मैंने ऐप लॉक लगा रखा है तो फिर से पासवर्ड मांगेगा, तब जाके आपका इनेबल हो जाएगा। बाकी यहाँ पर आपका आता है एनिमेशन, तो यहाँ पर आपका fingerprint का एनिमेशन जो भी रखना है आप रख लेंगे। अगर बंद कर देंगे तो यहाँ से आपको कोई भी एनिमेशन नहीं आता है। इस पर टैप टैप करेंगे तो इसको आपको ऑन करके इस पर आपको कर लेना होता है। जैसे कि मुझे ये वाला अच्छा लग रहा है तो मैंने इसको करके अप्लाई कर दिया, ठीक है। ऐसे स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर और भी आते हैं सेक्शन, जो कि आपको जो भी अच्छे तरीके से लगते हैं तो आप चेक कर लीजिएगा। करने के बाद यहाँ पर बैक कर लेंगे। बाकी यहाँ पर आपको दिख जाता है आइकन स्टाइल, तो यहाँ पर आपका आइकन स्टाइल दिया जाता है, जो भी आपको रखना है आप अपने हिसाब से करके अप्लाई कर देंगे। पार्टी मैं रिकमेंड करता हूँ ये लास्ट वाला, तो आपको लास्ट वाले पे कर लेना है। बाकी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा show notification icon on lock screen, तो इसको आपको करना क्या है, इनेबल कर देना है। यानी कि जब भी आपका फ़ोन लॉक रहेगा तो उस कंडीशन में आपका स्क्रीन लॉक का जो भी आइकन होता है वो आपका शो नहीं करेगा। जैसे कि इसको बंद करने के बाद यहाँ पे आप बंद करेंगे तो यहाँ पर आपका ये शो कर रहा है, बट आपका मान के चलो डिस्प्ले लॉक है, इस पर जब करते हैं तो यहाँ पर आपका fingerprint शो नहीं करता। तो उस कंडीशन में जब को आपको करना है तो जाना है सबसे पहले वापस से उसी जगह, अब जो भी स्क्रीन लॉक है इसको जाना है, इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद अपने फ़ोन को लॉक करेंगे, इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपका fingerprint आ जाता है। अब जैसे टैप करेंगे तो आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप अपने फ़ोन में fingerprint की सेटिंग कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।